Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि judicial services के लिए AIBE EXAM को क्लियर करना इम्पोर्टेंट है कि नहीं है। तो इस चीज़ को हम डिस्कस करेंगे अपने आज के इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो देखिए, for judicial services is it mandatory to clear AIBE? तो ये डाउट बहुत सारे कैंडिडेट्स का है, इसको हम आज क्लियर करेंगे। यहाँ पर उन्होंने मेंशन किया हुआ है judicial services are all together different exam से डिफरेंट एग्जाम है, बहुत डिफरेंस है AIBE EXAM में और judicial services के एग्ज़ाम्स में। क्योंकि AIBE EXAM जो होता है वो बेसिकली आपकी नॉलेज चेक करने के लिए लिया जाता है कि आपको लॉ से रिलेटेड कितनी नॉलेज है, कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम नहीं होता है। एंड बाकी जैसे judiciary वगैरह के आपके एग्ज़ाम होते हैं वो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स होते हैं, उनमें आप लोगों को, अ, मतलब थ्री स्टेजेस को क्लियर करना होता है, प्रीलिम्स एंड, अ, आपका सेकंड होता है मेंस एंड लास्ट में आप लोगों का इंटरव्यू होता है। तो ये थ्री स्टेजेस आप लोगों को वहाँ पर क्रैक करनी होती है, एग्ज़ाम देने होते हैं रिटर्न। बट AIBE EXAM में क्या होता है, आप लोगों को सिर्फ एक ही बार जो एग्ज़ाम देना होता है। मतलब वैसे तो अगर एक बार आप फेल हो जाते हो दोबारा दे सकते हो, ऐसा नहीं है, बट यहाँ पर बताया क्या गया है कि आप AIBE EXAM आपकी लॉ की जो नॉलेज है उसको चेक करने के लिए लिया जाता है, फिर आपको COP मिलता है, उसके द्वारा आप जो है कहीं पर भी प्रैक्टिस कर सकते हो एज एन एडवोकेट। तो अब हम डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर उन्होंने मेंशन किया हुआ है it is not mandatory to clear AIBE for appearing in judicial services. Judicial services में अपीयर होने के लिए आप लोगों के लिए मैंडेटरी नहीं है कि आप AIBE EXAM को क्लियर करें। तो बट यहाँ पर एक रीज़न है। However, if the eligibility of judicial services mandates that the candidate should be eligible for practicing law in India, then the candidate may have to clear the AIBE. But हाँ, कुछ ऐसे, अ, judicial services के एग्ज़ाम्स होते हैं जिसमें आपका मैंडेटरी होता है AIBE EXAM को क्लियर करना, तो उस केस में आप लोगों को एग्ज़ाम देना इम्पोर्टेंट होता है। बट हाँ, यहाँ पर उन्होंने मेंशन किया हुआ है कोई इम्पोर्टेंट नहीं होता है, अ, judicial services के लिए AIBE EXAM को क्रैक करना। बट, बट कुछ होते हैं आपके एग्ज़ाम judicial services के, उसमें मैंडेटरी होता है कि आप लोगों का मतलब जो लो प्रैक्टिस कर रहे हो आप लोग की इंडिया के अंदर, उसके लिए आप एलिजिबल हो कि नहीं हो, सारी चीज़ें आप लोगों की देखी जाती हैं जब आपको judicial services के एग्ज़ाम में बैठने दिया जाता है। बट हाँ, यहाँ पर उन्होंने मेंशन कर रखा है डायरेक्टली कि नहीं होता है। बट, अ, जैसे आप अपनी बी एल एल बी या फिर एल एल बी की डिग्री, मतलब law graduates complete, law graduation अगर आप अपनी कंप्लीट कर लेते हो, तुरंत उसके बाद आप लोगों को अपना स्टेट बार काउंसिल में एनरोलमेंट कराना होता है।
बट हाँ, ऐसा होता है कि अगर आप नहीं देना चाहते वो बात अलग है, बट अगर आप AIBE का एग्ज़ाम दोगे ना तो आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी, उससे आप लोगों की प्रैक्टिस होगी, उससे आप लोगों को पता चलेगा कि कितना हमने आज तक अपनी लॉ डिग्री करते टाइम हमने सीखा है एंड हमें कितनी चीज़ें ऐसी हैं जो नहीं पता है। तो बेसिकली कोई भी चीज़ होती है उससे हमारी प्रैक्टिस होती है, उससे हमारी नॉलेज ही इंक्रीज़ होती है। ऐसा नहीं होता है कि हाँ हम मतलब एक जॉब के लिए ही कर रहे हों, एक प्रैक्टिस करने के लिए ही कर रहे हों, बट ऐसा ना सोचें। आपको सिर्फ इस, अ, सोच के साथ चलना चाहिए कि हाँ जो भी है वो नॉलेज इंक्रीज़ करेगा, प्रैक्टिस होगी हमारी, आगे हमें बहुत हेल्प मिलेगी। ठीक है, तो होप सो आप लोगों का ये डाउट जो है वो क्लियर हो गया होगा आज के इस वीडियो में। अगर आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगी then please do like, share and subscribe the channel for more videos. Thank you for watching this video.